हेलो फ्रेंड्स, मैं जूही स्वागत करती हूँ आपका Tayari Online में। फ्रेंड्स, यहाँ पर हम टेट के टेट एग्ज़ाम के लिए सीरीज़ स्टार्ट कर रहे हैं। तो आज हम सॉल्व करेंगे mptet के प्रीवियस ईयर 2019 का पेपर। इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE करें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। तो आइए स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, पहले जो हम करेंगे ये पद्यांश है, हम पद्यांश को पढ़ेंगे, उसके बाद हम उसके क्वेश्चन आंसर को सॉल्व करेंगे। उठ किसान ओ उठ किसान, बादल घिर आए हैं, तेरे हरे भरे सावन के साथी ये लाए हैं। आसमान भर गया देख तो, इधर देख तो उधर देख तो, नाच रहे हैं उमड़ घुमड़ कर काले बादल तनिक देख तो। तेरे प्राणों में भरने को नए राग लाए हैं, यह संदेशा लेकर आई सरस मधुर शीतल पुरवाई। तेरे लिए अकेले तेरे लिए कहाँ से चलकर आई, फिर वे परदेसी पाहुन सुन तेरे घर आए हैं। फ्रेंड्स, तो ये हमारा पोयम है, इसको मैंने आपके लिए पढ़ दिया है। तो आइए अब हम सॉल्व करते हैं इसके प्रश्न को। और पहला प्रश्न फ्रेंड्स ये है, लिखा है संदेशा का आशय क्या है। तो इसके ऑप्शंस यहाँ पे लिखे हुए हैं। पहला है समाचार और खबर दोनों, दूसरा है केवल खबर, तीसरा है इसमें से कोई नहीं, और चौथा है केवल समाचार। तो जो संदेशा का आशय होता है फ्रेंड्स वो होता है समाचार और खबर दोनों। तो आइए फ्रेंड्स अब हम प्रश्न दूसरा देखते हैं, घर का पर्यायवाची शब्द क्या नहीं है। फ्रेंड्स इस बात को ध्यान दीजिए, इसमें पूछा है कि घर का पर्यायवाची शब्द क्या नहीं है। तो पहला जो विकल्प है वो देख लेते हैं, वो है आलय। आलय का मतलब घर होता है, गृह का मतलब भी घर होता है और निकेतन का मतलब भी घर होता है। निशापति का मतलब यहाँ पर होता है चांद। तो इसका सही विकल्प हो जाएगा नंबर फोर। चलिए फ्रेंड्स, तो हम अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है हमारा, बादल किसके साथ है। तो जैसे कि हमने कविता पढ़ा है, कविता पढ़ा है, उसमें किसान का जिक्र हो रहा है फ्रेंड्स। तो हमारा सिर्फ किसा-, किसान का जिक्र हो रहा है, किसान के परिवार का कहीं पे भी जिक्र नहीं हो रहा है। तो हमारा जो पहला विकल्प है वो गलत हो जाएगा। सावन के फ्रेंड्स, यहाँ पे सावन की बात हो रही है, लेकिन बादल किसके साथ है उससे सावन का कोई रिलेशन नहीं है, तो हमारा दूसरा विकल्प भी गलत हो जाता है। तीसरा खेत भी गलत, चौथा खेत भी गलत हो जाता है, और तीसरा किसान के साथ है, बादल जो है किसान के साथ है, तो हमारा जो तीसरा विकल्प है वो सही हो जाएगा। तो आइए फ्रेंड्स अब हम अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है पुरवाई का क्या अर्थ होता है। पुरवाई से जैसे हमने पुरवाई को देखकर ही समझ में आ रहा है कि पूरब की ओर से चलने वाली हवा का जिक्र है यहाँ पे। तो हमारा जो पहला विकल्प है वो है पश्चिम की ओर चलने वाली हवा, पश्चिम गलत हो जाएगा।
दूसरा विकल्प है हमारा दक्षिण की ओर चलने वाली हवा, तो दक्षिण की ओर चलने वाली हवा भी गलत हो जाएगा। चौथा विकल्प है हमारा उत्तर की ओर चलने वाली हवा, तो उत्तर की ओर चलने वाली हवा भी गलत हो जाएगा। विकल्प नंबर तीन जो है हमारा पूरब की ओर चलने वाली हवा, ये सही उत्तर हो जाएगा। आइए फ्रेंड्स, तो अब अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है शीतल पुरवाई से क्या आशय है? शीतल पुरवाई यानी शीतल मतलब ठंडा और पूरब की ओर से चलने वाली हवा। तो हमारा पहला विकल्प जो है गर्म हवा, जो कि गलत हो जाएगा। तीसरा विकल्प लू, जो कि और जो ये भी गर्म होती है और गर्मियों के दिन में चलती है, तो ये भी गलत हो जाएगा। और समुद्र समुद्री हवा, ये भी गलत हो जाएगा। जो दूसरा विकल्प है हमारा ठंडी हवा, ये उत्तर सही हो जाएगा। तो आइए फ्रेंड्स, अब हम अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है हमारा पाहुन का अर्थ है। पाहुन का अर्थ क्या है? वैसे पाहुन का अर्थ होता है मेहमान या अतिथि। तो आइए अब हम अपने विकल्प में ढूंढते हैं कि इसमें से सही उत्तर कौन सा है। तो पहला जो विकल्प है हमारा उसमें केवल मेहमान है। आगे देखते हैं, दूसरा विकल्प है इसमें से कोई नहीं, तीसरा विकल्प है केवल अतिथि और चौथा विकल्प है हमारा मेहमान और अतिथि दोनों। तो हमारा जो चौथा विकल्प है वो बिल्कुल सही हो जाएगा, क्योंकि इसका पाहुन का अर्थ जो होता है वो मेहमान और अतिथि दोनों होता है। फ्रेंड्स, अब हम अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है कि नाचना का विलोम शब्द क्या होता है? विलोम का अर्थ है उल्टा, यानी नाचना का विलोम शब्द क्या होता है? यहाँ पे नाचना का उल्टा पूछा गया है। तो नाचना का पहला यहाँ पे दिया गया है गाना। आगे देख लेते हैं विकल्प हमारा दूसरा है राग, तीसरा है विलाप, विलाप मतलब रोना होता है, और चौथा है बजाना। तो यहाँ पे नाचना का उल्टा जो होगा वो है गाना। तो पहला विकल्प जो है हमारा वो बिल्कुल सही हो जाएगा। तो आइए फ्रेंड्स, अब हम अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है बादल कैसे नाच रहे हैं। तो फ्रेंड्स, अगर हमने ये जो कविता है ये ध्यान से पढ़ी होगी तो इसमें यहाँ पे लिखा हुआ है कि बादल उमड़ घुमड़ कर नाच रहे हैं। तो हमें कविता को इसलिए ध्यान से पढ़ना चाहिए फ्रेंड्स, क्योंकि ऐसे क्वेश्चंस कई बार पूछ कई बार पूछ लेते हैं जो कि बहुत छोटे होते हैं और जिनको हम ध्यान से नहीं पढ़ते उसकी वजह से हमारा आंसर गलत हो जाता है। तो अगर हम ध्यान से कविता पढ़ेंगे तो इसमें लिखा हुआ है कि बादल उमड़ घुमड़ कर नाचते हैं। तो ये पहला विकल्प हमारा गलत, दूसरा गलत, चौथा गलत और जो तीसरा विकल्प होगा वो हमारा सही हो जाएगा। तो आइए फ्रेंड्स, अब हम अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है तनिक का अर्थ क्या है? तनिक यानी होता है फ्रेंड्स थोड़ा। तो हम विकल्प देख लेते हैं। विकल्प में हमारा पहला है बहुत, बहुत का मतलब होता है ज़्यादा। निर्जीव का मतलब निर्जीव का मतलब होता है जिसमें जान ना हो।
थोड़ा सा का मतलब थोड़ा सा होता है और अधिकांश का मतलब होता है बहुत अधिक। तो हमारा जो तीसरा विकल्प है थोड़ा सा, तनिक मतलब थोड़ा सा, तो तीसरा विकल्प जो है हमारा वो सही हो जाएगा। तो आइए फ्रेंड्स अब हम अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है बादल का पर्यायवाची शब्द क्या होता है। तो पहला विकल्प जो है हमारा जलाशय, जहाँ पे नदी या तालाब कह सकते हैं। हिमालय, जो कि बिल्कुल गलत होगा, बादल का पर्यायवाची हिमालय कभी भी नहीं होगा। चौथा विकल्प है ऋतु, ये भी गलत है क्योंकि बादल का विकल्प ऋतु भी नहीं होगा। हमारा तीसरा विकल्प जो है मेघ, मेघ का पर्यायवाची है बादल, तो तीसरा विकल्प हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा। तो आइए फ्रेंड्स अब हम अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है प्रस्तुत पंक्ति में किस महीने का वर्णन किया गया है। तो यहाँ पे फ्रेंड्स किस महीने का वर्णन किया गया है, यहाँ पे वर्णन किया गया है सावन के महीने का। ठीक है, अगर हम कविता को ध्यान से पढ़ेंगे तो यहाँ पे जिक्र है सावन के महीने का। तो हमारा जो सही विकल्प है वो है चौथा, सावन हमारा जो विकल्प है वो सही है। तो फ्रेंड्स ये हिंदी में मैंने महीनों के नाम लिखे लिखे हुए हैं, आप इसे नोट कर लें क्योंकि ये हर तरह के एग्ज़ाम्स में पूछे जाते हैं। तो पहला है यहाँ पे चैत्र, दूसरा है वैशाख, तीसरा ज्येष्ठ, चौथा आषाढ़, पांचवा श्रावण सावन, छठा भाद्रपद, सातवां अश्विन, आठवां कार्तिक, नौवां अगहन, दसवां पौष, ग्यारहवां माघ और बारहवां फाल्गुन। ये बारह महीने के नाम हिंदी में है फ्रेंड्स, तो आप इसे चाहें तो अपने कॉपी में या नोटबुक में उतार सकते हैं। तो फ्रेंड्स हम अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है पुरवाई कैसी होती है। तो पहला विकल्प है हमारा इनमें से कोई नहीं, दूसरा विकल्प है हमारा शीतल, शीतल यानी होता है ठंडा, तीसरा विकल्प है हमारा अग्नि के समान यानी गर्म, और चौथा विकल्प है हमारा गर्म। तो इसमें से हमारा जो दूसरा विकल्प है शीतल, जिसका मतलब होता है ठंडा, तो वो हमारा सही उत्तर हो जाएगा। तो आइए फ्रेंड्स अब हम अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है बादल, उसके बाद रिक्त स्थान है, तो हमें इसमें उचित विकल्प को भरना है। पहला विकल्प जो है हमारा सोचते हैं, दूसरा विकल्प है जलते हैं, तीसरा विकल्प है थकते हैं, जो कि बादल के साथ बिल्कुल भी मे, मे, मेल नहीं खा रहा है। और जो चौथा विकल्प है हमारा घिरते हैं, तो बादल घिरते हैं, यहाँ पे ये सही विकल्प हो जाएगा। तो हमारा चौथा विकल्प जो हो जाएगा वो बिल्कुल सही हो जाएगा। तो अगला प्रश्न हमारा गद्यांश है फ्रेंड्स। गद्यांश मैं आपके लिए पढ़ रही हूँ और सामने आपको गद्यांश चलता हुआ भी स्क्रीन पे दिख जाएगा। तमिलनाडु में पोंगल का त्यौहार पौष मास के आरंभ के चार दिनों तक मनाया जाता है। तमिलनाडु में जो फेस्टिवल है पोंगल का, वो पौष मास में मनाया जाता है, ठीक है, और ये चार दिनों तक चलता है। पोंगल के पहले दिन लोग भोगी का त्यौहार मनाते हैं। जो पहला दिन होता है पोंगल का, उसे भोगी के त्यौहार के रूप में मनाया जाता है। पूरे घर की सा पूरे घर की सफाई की जाती है।
इससे पर्यावरण स्वच्छ हो जाता है। भोगी के दिन शाम को बच्चे ढोल और बाजे बजाकर खुशियाँ मनाते हैं। तो जो बच्चे होते हैं वो भोगी के दिन क्या करते हैं, बाजे बजाकर खुशियाँ मनाते हैं। पोंगल के दिन घर आंगन को रंगोली से सजाते हैं। फ्रेंड्स, जैसे हम दिवाली पे अपने घर की सफाई करते हैं और उसे रंगोली से सजाते हैं, इसी तरह पोंगल में भी तमिलनाडु के लोग क्या करते हैं, घरों को साफ़ सुथरा करते हैं और वहाँ पे रंगोली सजाते हैं। लोग नहा धोकर नए कपड़े पहनते हैं। उस दिन सब कुछ नया होता है। आंगन में अंगीठी जलाकर नए बर्तन में पोंगल पकाया जाता है। आंगन में जो अंग, अंगीठी है उसे चूल्हा कहते हैं, उसे जलाकर पोंगल पकाया जाता है। बर्तन में हल्दी का पौधा बांध दिया जाता है। जो जिस बर्तन में पोंगल पकाते हैं उस बर्तन में हल्दी का पौधा बांध दिया जाता है। और ये जो पोंगल है वो गन्ने के रस में नई फसल का चावल पकाया जाता है। दूध के साथ उफनता आप पोंगल के बर, पोंगल बर्तन के ऊपर से उमड़ता है और चारों ओर रीस कर आंचल आँच में टपक पड़ता है। जो जो पकवान अंदर बन रहा होता है वो दूध जब उफान मारता है तो वो नीचे बर्तन से, जिससे बर्तन से ढका होता है उससे रीस कर नीचे टपकने लगता है। उस समय चारों ओर इकट्ठे लोग खुशी से नाच उठते हैं और जोश में चिल्लाते हैं, पोंगल पोंगल। उन्हें प्रसन्नता होती है कि सूर्य और अग्नि ने पोंगल का भोग स्वीकार कर लिया है। तो फ्रेंड्स, ये था हमारा गद्यांश। आगे देखते हैं इसके प्रश्न उत्तर। अब हम प्रश्न देखते हैं। तो पहला प्रश्न है हमारा, चावल किसमें पकाया जाता है? तो फ्रेंड्स, पहला जो विकल्प है वो है दही में, दूसरा विकल्प है सिरके में, तीसरा विकल्प है गन्ने के रस में और चौथा विकल्प है गुड़ में। तो हमने क्या पढ़ा था, पोंगल किस में पकाया जाता है? गन्ने के रस में। तो हमारा जो तीसरा विकल्प है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। तो आइए फ्रेंड्स, अब हम अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है हमारा, नहा धोकर लोग क्या पहनते हैं? तो जो हमने गद्यांश पढ़ा था उसमें था, हम त्यौहार की बात कर रहे थे, पोंगल त्यौहार की। तो आइए अब विकल्प देखते हैं। उतरन पहनते हैं, त्यौहार पे उतरन नहीं पहनते हैं फ्रेंड्स, फटे कपड़े भी नहीं पहनते हैं, पुराने कपड़े भी नहीं पहनते हैं। तो हमारा जो चौथा विकल्प है, नए कपड़े पहनते हैं, ये बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। तो आइए फ्रेंड्स, अब हम अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, पोंगल किस महीने में मनाया जाता है? तो फ्रेंड्स, जब हमने गद्यांश पढ़ा था उसकी पहली लाइन में ही लिखा था कि पोंगल जो है वो पौष मास में मनाया जाता है। अगर सही हमारा होगा पौष। तो आइए फ्रेंड्स, अब हम अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है हमारा, पोंगल किसमें पकाया जाता है? ठीक है, तो आइए विकल्प देख लेते हैं। पहला विकल्प है गैस में, दूसरा विकल्प है अंगीठी में, तीसरा विकल्प है हीटर में और चौथा विकल्प है चूल्हे में। तो फ्रेंड्स, हमने जब गद्यांश पढ़ा था तो उसमें हमने अंगीठी में पढ़ा था, तो हमारा जो दूसरा विकल्प है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। तो आइए फ्रेंड्स, अब हम अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है हमारा, पोंगल क्या है? तो पहला विकल्प है हमारे त्यौहार और व्यंजन, दूसरा विकल्प है हमारा शिक्षा और साधन, तीसरा विकल्प है मौसम और ऋतु, और चौथा विकल्प है हमारा भोजन और ऋतु। जब हमने फ्रेंड्स गद्यांश पढ़ा था तो उसमें त्यौहार और व्यंजन की बात हुई थी, यानी पोंगल क्या है, त्यौहार और व्यंजन। तो आइए फ्रेंड्स अब हम अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है हमारा अग्नि का पर्यायवाची शब्द नहीं है। फ्रेंड्स इस चीज़ पे ज़रूर ध्यान दीजिएगा, हमेशा एग्जाम्स में इसी चीज़ में गलती होती है, है और नहीं है में लोग बहुत कंफ्यूज हो जाते हैं। तो यहाँ पे अग्नि का पर्यायवाची नहीं है पूछा गया है। तो आइए अब हम विकल्प देख लेते हैं। पहला विकल्प है हमारा पावस, दूसरा विकल्प है अनल, तीसरा विकल्प है पावक और चौथा विकल्प है आग। इन चारों विकल्पों में से तीन विकल्प जो हैं वो अग्नि का पर्यायवाची हैं और जो पहला विकल्प है हमारा पावस वो अग्नि का पर्यायवाची नहीं है, यानी जो पहला विकल्प है हमारा वो सही उत्तर हो जाएगा। तो आइए फ्रेंड्स अब हम अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है किस फसल का चावल पोंगल में पकाने हेतु प्रयोग किया जाता है? तो फ्रेंड्स विकल्प है हमारा पहला पुरानी फसल का, दूसरा विकल्प है नई फसल का, तीसरा विकल्प है पुरानी और नई दोनों फसलों का, चौथा विकल्प है हमारा इसमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स पोंगल जो मनाया जाता है वो नई फसल के उगने के बाद ही मनाया जाता है, तो इसमें जो हमारा दूसरा विकल्प होगा नई फसल का वो बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। तो आइए फ्रेंड्स अब हम अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है हमारा भोगी के दिन बच्चे क्या करते हैं? तो इसका विकल्प देख लेते हैं। पहला है केवल बाजे बजाते हैं, दूसरा विकल्प है हमारा बाजे और ढोल दोनों बजाते हैं, तीसरा विकल्प है केवल ढोल बजाते हैं और चौथा विकल्प है हमारा इसमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स जब हमने गद्यांश पढ़ा था तो उसमें बाजे और ढोल दोनों का जिक्र हुआ था, यानी बच्चे बाजे और ढोल दोनों बजाते हैं। हमारा जो दूसरा विकल्प है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। तो आइए फ्रेंड्स अब हम अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है हमारा लोग खुशी से क्यों नाच नाच उठते हैं? तो फ्रेंड्स हम विकल्प देखते हैं। पहला विकल्प है हमारा सूर्य और अग्नि के पोंगल का भोग स्वीकार करने के कारण, दूसरा विकल्प है हमारा अग्नि के बुझने के कारण, तीसरा विकल्प है सूर्य के अस्त होने के कारण और चौथा विकल्प है सूर्य व अग्नि सूर्य व अग्नि चमकने के कारण। तो फ्रेंड्स जब हमने गद्यांश पढ़ा था तो उसके लास्ट पंक्तियों में लिखा हुआ था सूर्य और सूर्य और अग्नि के पोंगल का भोग स्वीकार करने के कारण लोग खुशियां मना रहे थे। तो जो हमारा पहला विकल्प है वो बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। तो आइए फ्रेंड्स अब हम अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है हमारा बर्तन में क्या बांधा जाता है? जब वो पोंगल का जो भोग है वो पकाते हैं तो बर्तन में क्या बांधते हैं वो? पहला विकल्प है हमारा पीपल का पौधा, दूसरा विकल्प है नीम का पौधा, तीसरा विकल्प है इनमें से कोई नहीं और चौथा जो विकल्प है वो हमारा हल्दी का पौधा है। तो जब हमने गद्यांश पढ़ा था तो उसमें हल्दी के पौधे का जिक्र था, यानी कि जो चौथा प्रश्न चौथा विकल्प है हमारा वो बिल्कुल सही हो जाएगा।
तो आइए फ्रेंड्स, हम अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है हमारा, पर्यावरण का संधि विच्छेद क्या होता है? तो फ्रेंड्स, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसको हम ध्यान से देखेंगे। आइए हम विकल्प देखते हैं। पहला विकल्प है हमारा परा जमा आवरण, दूसरा विकल्प है हमारा परी जमा आवरण, तीसरा विकल्प है हमारा परीव जमा आवरण और चौथा विकल्प है हमारा पीरी जमा आवरण। तो हमारा जो दूसरा विकल्प है फ्रेंड्स, वो बिल्कुल सही हो जाएगा, परिजमा आवरण। परिआवरण का अर्थ होता है फ्रेंड्स, जो हमारी पृथ्वी को चारों ओर से, पृथ्वी का जो चारों ओर से घेरे घेरे हुए है वो आवरण, यानी कि दूसरा विकल्प हमारा सही हो जाएगा, परि जमा आवरण। तो आइए फ्रेंड्स, अब हम अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है हमारा, पोंगल के दिन सब कुछ कैसा होता है? तो फ्रेंड्स आइए विकल्प देखते हैं। पोंगल के दिन सब कुछ उबाऊ होता है, पहला विकल्प है। तीसरा विकल्प है निरर्थक, यानी जिसका कोई अर्थ ना हो। तीसरा विकल्प है हमारा नया और चौथा विकल्प है हमारा पुराना। तो जो पोंगल के दिन सब कुछ कैसा होता है वो तीसरा जो विकल्प है हमारा नया, वो बिल्कुल सही विकल्प हो जाएगा। आइए फ्रेंड्स, तो अब हम अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है हमारा, पोंगल के पहले दिन कौन सा त्यौहार मनाते हैं? तो आइए विकल्प देखते हैं। पहला विकल्प है भोगी का, दूसरा विकल्प है इनमें से कोई नहीं, तीसरा विकल्प है होली का और चौथा विकल्प है भोगी का। तो जब हमने गद्यांश पढ़ा था फ्रेंड्स, तो उसमें पहले दिन बोला गया था भोगी का त्यौहार मनाते हैं, तो हमारा जो चौथा विकल्प है वो बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। तो आइए फ्रेंड्स, अब हम अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है हमारा, पोंगल के त्यौहार में क्या नहीं होता? यहाँ पे फ्रेंड्स विशेष ध्यान दीजिए, नहीं है पूछा है, क्या नहीं होता है। तो आइए अब हम विकल्प पढ़ते हैं। पहला विकल्प है हमारा, बर्तन में हल्दी का पौधा बांधा जाता है। हाँ, ये हमने पढ़ा था, बर्तनों में हल्दी का पौधा बांधा जाता है। दूसरा विकल्प है, लोग नहाते धोते नहीं है। आइए तीसरा विकल्प भी देख लेते हैं, घर आंगन की रंगोली से सजावट की जाती है। बिल्कुल सही, घर आंगन की रंगोली से सजावट की जाती है। चौथा विकल्प है, पूरे घर की सफाई की जाती है। तो हाँ फ्रेंड्स, ये तीनों विकल्प जो हैं वो बिल्कुल सही है। और जो हमारा दूसरा नंबर का विकल्प है, लोग नहाते धोते नहीं हैं, ये विकल्प जो है हमारा, ये हमारा बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, क्योंकि पोंगल के दिन लोग नहाते धोते हैं, नहाते धोते हैं, नहाते धोते नहीं नहीं हैं। तो आइए फ्रेंड्स, अब हम अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है हमारा, पोंगल कहाँ मनाया जाता है? विकल्प है असम, दूसरा विकल्प है तमिलनाडु, तीसरा विकल्प है दिल्ली, चौथा विकल्प है कोलकाता। तो फ्रेंड्स, जो पोंगल है वो तमिलनाडु में मनाया जाता है और जब हमने गद्यांश पढ़ा था उसमें भी पहली ही लाइन में लिखा हुआ था जो पोंगल है वो तमिलनाडु में मनाया जाता है। तो अगर आप गद्यांश ध्यान से पढ़ें तो क्वेश्चन, जो प्रश्न है हमारे, उनका उत्तर देना आपको बहुत ही आसान हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, आज का ये वीडियो यहीं समाप्त होता है। अगले वीडियो में हम फिर किसी टॉपिक के साथ मिलेंगे। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलें। धन्यवाद।